नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित बर्मन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है birds care and info. तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अपने Parrot ko kya nhi khilaye, मतलब कि आपके Parrot के लिए कौन सी Food अनहेल्दी हो सकती है जिसको खिलाने से आपका Parrot बीमार हो सकता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और साथ ही चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कौन-कौन सा Food है जिसको खाने से आपका Parrot बीमार हो जाता है और कभी-कभी इतना ज़्यादा बीमार हो जाता है कि आपके Parrot की डेथ भी हो सकती है। हम अपने Parrot को बहुत प्यार करते हैं और कभी-कभी भूल जाते हैं कि वो बर्ड्स हैं और हम इंसान हैं, उन्हें ऐसे Food दे देते हैं जिसका अल्टीमेटली नुकसान ही होता है। तो दोस्तों, आज मैं आठ ऐसे फूड्स के नाम लेने जा रहा हूं जिसको खाने से आपका Parrot बीमार हो जाता है। पहला जो Food है वो है एप्पल सीड। आप अपने Parrot को एप्पल खिला रहे हो, बहुत अच्छी बात है और एप्पल आपके Parrot के लिए अच्छा भी है, लेकिन एप्पल में जो सीड होता है वो आपके Parrot के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है। एप्पल सीड्स में साइनाइड नामक टॉक्सिक होता है। अगर आपका Parrot एप्पल सीड्स खा लेता है तो आपके Parrot के पूरे बॉडी में टॉक्सिक फैल जाता है और उसे सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है और आपके Parrot की डेथ हो जाती है। इसके बाद जो दूसरे नंबर पर आता है वो है चॉकलेट। चॉकलेट आप अपने Parrot को कभी खाने को ना दें। अगर आपका Parrot चॉकलेट खा लेता है तो उसे वोमिटिंग होने लगती है, आपका Parrot को डायरिया हो जाता है। अब जो तीसरे नंबर पर आता है वो है ऑनियन। ऑनियन मतलब प्याज। प्याज Parrot के बॉडी में जो रेड ब्लड सेल होता है उसको डैमेज कर देता है और इस कारण आपके Parrot को हेमोलाइसिस हो जाता है, जिससे कि आपके Parrot की डेथ हो जाती है। इसके बाद जो आता है वो है स्नैक्स। स्नैक्स में जो नमक है, अगर आपका Parrot के अंदर चला, चला जाएगा तो वो आपके Parrot को हार्ट अटैक आ सकता है, क्योंकि नमक में सोडियम होता है। तो आप अपने Parrot को कोई भी सॉल्टी Food भूल कर भी ना खिलाएं। कुछ लोग अपने Parrot को प्यार से चिप्स बिस्किट्स दे देते हैं जिसमें नमक होता है और अल्टीमेटली नुकसान ही होता है। इसके बाद जो टॉक्सिक Food होता है वो है नींबू। अपने Parrot को नींबू कभी भी ना दें, क्योंकि नींबू खाने से आपके Parrot को Parrot के स्टोमक में प्रॉब्लम हो जाती है, आपके Parrot को हाजमे में प्रॉब्लम हो जाती है। आप अपने Parrot को संतरा दे सकते हैं।
लेकिन नींबू भूल कर भी ना दें। अब जो आता है वो है एवोकाडो। एवोकाडो एक तरह का फल होता है जो कि आपके Parrot के लिए टॉक्सिक Food होता है। एवोकाडो में पर्सिन नामक टॉक्सिक पाया जाता है, जिसको खाने से आपका Parrot मर भी सकता है। एवोकाडो के ऊपरी हिस्से में छिलके में सबसे ज़्यादा टॉक्सिक होता है और इसे खाने से डायरेक्ट आपके Parrot के डाइजेस्टिव सिस्टम में डैमेज कर देता है। सिक्स नंबर पर जो आता है वो है अल्कोहल। अल्कोहल देने से आपके Parrot की डेथ हो जाती है, तो अल्कोहल अपने Parrot को बिल्कुल भी ना दें। सातवें नंबर पर आता है वो है गार्लिक, मतलब कि लहसुन। लहसुन इंसानों के लिए विंटर सीजन में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, यही सोचकर कुछ लोग अपने Parrot को गार्लिक दे देते हैं, पर आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। गा-, गार्लिक खाने से आपके Parrot को एनीमिया हो जाता है, तो आप अपने Parrot को लहसुन भूल कर भी ना दें। आठवें नंबर पर जो Food आता है वो है मशरूम्स। मशरूम्स में low cholesterol and sodium level पाया जाता है, जिससे खाने से आपके Parrot के लीवर डैमेज हो जाता है, जिसके कारण आपके Parrot की Parrot को हार्ट अटैक भी आ सकता है। तो मशरूम्स अपने Parrot को भूल कर भी ना दें। तो दोस्तों ये थी आठ ऐसे Food जिसके खाने से आपका Parrot बीमार हो जाता है। तो ये फूड्स अपने Parrot को भूल कर भी कभी ना दें। तो आज की वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म कर रहे हैं। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों में शेयर करना। Thank you.